Hello students, welcome to Abhipedia. I hope students you are all doing good. तो स्टूडेंट्स आज की हमारी इस क्लास में आ, हम लोग स्टूडेंट्स current affairs में जिस सब टॉपिक को कवर करने जा रहे हैं स्टूडेंट्स वो होगा स्टेट्स अपडेट। तो वेरियस इंडियन स्टेट से जुड़े जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ क्वेश्चंस बने थे सबको मैंने यहाँ पर कवर किया है। वैसे तो स्टूडेंट्स ये जो क्लास है सारे बैंकिंग एग्जाम्स को कवर करेगी, पर स्पेसिफिकली हमने S B I P O exam को आज फोकस में रखा है, ठीक है। क्योंकि ये क्लास स्टूडेंट्स पूरी एमसीक्यू बेस्ड क्लास है तो आपको सारे के सारे क्वेश्चन साथ में अटेम्प्ट जरूर करने हैं। तो सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊंगा, उसके बाद आपको स्टूडेंट्स थोड़ा टाइम दूंगा, उसके बाद उसका आंसर, फिर उसका सोल्यूशन, ठीक है। शुरू करते हैं स्टूडेंट्स इस क्लास को। मेरा नाम है अभिनव जोशी। ऑडियो वीडियो बाकी चीज़ें तो स्टूडेंट्स मेरी तरफ से यहाँ पर सारी क्लियर है, ठीक है। शुरू करते हैं, चलते हैं हमारे आज के पहले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है गोरुमारा नेशनल पार्क आपको इंडिया की कौन सी स्टेट में देखने को मिलेगा? वन हॉर्न राइनोसोरस के लिए नेशनल पार्क बहुत फेमस है। क्या ये है in the state of Chhattisgarh, Jharkhand, Sikkim या फिर वेस्ट बंगाल? तो in which state is the Gorumara national park situated? Chhattisgarh, Jharkhand, Sikkim या फिर वेस्ट बंगाल। इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है तो गोरुमारा नेशनल पार्क स्टूडेंट्स आपको देखने को मिलेगा in the state of West Bengal. West Bengal में है गोरुमारा नेशनल पार्क, ठीक है। मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो Gorumara national park northern West Bengal में आपको मिलेगा। आ, कुछ और इंपॉर्टेंट जगह जैसे वेस्ट बंगाल में एक जगह जलपाईगुड़ी, वहां पर आपको एग्जैक्टली नेशनल पार्क देखने को मिलेगा, ठीक है। आगे चलते हैं। पूछा जा रहा है हमारी कंट्री की वो कौन सी स्टेट या कौन सी यूनियन टेरिटरी है जहां पर एक बहुत ही फेमस माउंटेन है, माउंट मनीरंग। जिस स्टेट या यूटी की हम बात कर रहे हैं उस स्टेट यूटी का ये one of the highest mountain है। तो माउंट मनीरंग क्या आपको देखने को मिलेगा? हिमाचल प्रदेश, असम, जम्मू एंड कश्मीर या फिर त्रिपुरा। किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी में आपको स्टूडेंट्स माउंट मनीरांग असल में देखने को मिलेगा? कोशिश करो इस क्वेश्चन को स्टूडेंट्स अटेम्प्ट करने की। I hope आप लोगों को इस क्वेश्चन का सही आंसर बिल्कुल आए। इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है माउंट मनीरांग है in the state of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में ये माउंट है, ठीक है। तो Manirang is one of the highest mountain in the Indian state of Himachal Pradesh. Kinnaur district और लाहौल एंड स्पीति डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर पे आपको ये जो माउंटेन है देखने को मिलेगा। इसकी हाइट ऑलमोस्ट 6600 मीटर्स के आसपास, ठीक है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है। FSSAI food safety and standard authority of India ने दिए गए ऑप्शन में से किस जानवर की, किस एनिमल को एक फूड एनिमल डिक्लेयर कर दिया गया? जैसे जैसे काउ, बफेलो, ये फूड एनिमल्स हैं, इनसे कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो ह्यूमन कंज्यूम करते हैं। इनमें से अब एक एनिमल को, एक जानवर को यहाँ पर फूड एनिमल डिक्लेयर कर दिया गया है। क्या ये हिमालयन मस्क डियर है, हिमालयन याक है, हिमालयन ब्लैक बियर है या फिर हिमालयन सेरो है? कोशिश करो, अच्छा क्वेश्चन है। एफएसएसएआई, आप एफएसएसएआई का लोगो देखते हो हर जगह, जैसे इस तरह से लोगो होता है एफएसएसएआई का।
जो भी पैक्ड फूड आइटम्स है ना उस पर एफ एस एस I का लोगो जरूर देखने को आपको मिलता है, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, आई होप आप लोगों ने अपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लिया है। इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है students Himalayan yak. I hope आपने याक जरूर देखा होगा, हिमालयन याक। तो हिमालयन याक को फूड एनिमल जो डिक्लेयर किया गया, इससे अब क्या होगा, जैसे जो मिल्क निकलता है, जो इसका फर है, जो इसका मीट है, इस सबको यहाँ पर अब कमर्शियली यूज़ किया जा सकता है। इससे एक और चीज़ भी है कि अब क्योंकि इस जानवर से इतने सारे प्रोडक्ट्स हैं तो लोग इसको अपने घरों में इसकी ब्रीडिंग करेंगे, इसको रखना शुरू करेंगे, उससे इसकी पॉपुलेशन भी स्टेबल हो जाएगी। ये भी एक यहाँ ज़रूर फायदा देखा जाएगा। F S S I approves yak as a food animal. Food and ये होता है इसका official logo. Food safety and standard authority of India, इसके हेडक्वार्टर से न्यू दिल्ली में बनाया गया था इसको 2008 में। ये काम करता है health and family welfare ministry के अंदर। सारी जो पैक्ड आइटम्स है स्टोर्स वगैरह में खाने पीने के, उस पर एफ एस एस I का लोगो होता है, ठीक है। ठीक है, आगे चलते हैं। वो कौन से प्लेयर हैं जिन्होंने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड क्रिएट कर दिया? इन्होंने एक ओवर में सात छक्के लगाए, ठीक है, मतलब सात ऐसे लगा लिए कि एक बॉलर ने नो बॉल डाली तो एक एक्स्ट्रा बॉल मिली तो सेवन सिक्स लग गया, ठीक है। तो असल में महाराष्ट्र विजय हजारे ट्रॉफी था, महाराष्ट्र वर्सेस यूपी, तो ये महाराष्ट्र के प्लेयर थे। क्या इनका नाम था? तिलक वर्मा, ऋतुराज गायकवाड़, मोहसिन खान या आयुष बदोनी। कौन से वो प्लेयर थे महाराष्ट्र की टीम के जिन्होंने एक ओवर में यहाँ पर सात छक्के लगाए, ठीक है। जैसे सेवन सिक्स और फोर्टी टू होता है, पर एक नो बॉल का भी रन था, टोटल फोर्टी थ्री रन स्कोर हुए सिर्फ एक ओवर में। कोशिश करो, बहुत न्यूज़ में रहे थे स्पोर्ट्स में, मतलब जो स्पोर्ट्स सेक्शन की न्यूज़ है उसमें काफ़ी इनको कवर किया गया था। इनका जो स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है वो है ऋतुराज गायकवाड़। मैं आपको दिखा भी देता हूँ इनके बारे में, तो देख सकते हो ऋतुराज गायकवाड़, ठीक है, इनके बारे में काफ़ी डिस्कशन की गई। इन्होंने एक ओवर में 43 रन स्कोर किए। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि ये जो विजय हजारे ट्रॉफी है ये असल में क्या है? तो आप जैसे हमारा एक इंडिया का डोमेस्टिक क्रिकेट इवेंट है, ठीक है, जैसे रणजी होता है ना इस तरह से, ठीक है, गौर जिसको आप इस पिक्चर में देख सकते हो या फिर इसको इंडियन बाइसन भी बुलाया जाता है, ये किस स्टेट का स्टेट एनिमल है, कौन सी स्टेट में पाया जाता है ज़्यादातर? उड़ीसा, गुजरात, बिहार या राजस्थान। तो गौर या फिर इंडियन बाइसन असल में इंडिया की कौन सी स्टेट का स्टेट एनिमल है, इसकी एक पिक्चर मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। कोशिश करो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है वो है असल में गौर स्टेट एनिमल होता है बिहार स्टेट का। मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो गौर या फिर Indian bison is the native to the South Asia, ठीक है, ठीक है, मतलब इसके बारे में बताया गया। और ऐसा है कि मतलब ये है कि इस स्पीशी ये बहुत ज़्यादा नंबर्स में नहीं, इसका नंबर्स भी काफ़ी कम है, तो इसको जो आई यू सी ने अपनी रेड लिस्ट में भी डाला हुआ है, ठीक है, ठीक है, आगे चलते हैं। क्वेश्चन है शिरुई लिली फेस्टिवल, ये जो फूल है ना शिरुई लिली, इससे जुड़ा हुआ ये फेस्टिवल है। ये जो शिरुई लिली फेस्टिवल, इसको इंडिया की कौन सी स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? Shirui lily festival is celebrated in which part of India? Manipur, Puducherry, Goa या फिर मेघालय। तो जब ये वाला फूल खिलता है ना उस टाइम पे इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है इंडिया की कौन सी स्टेट में? स्टेट पूछी जा रही है आपसे, ठीक है।
तो मणिपुर, पुडुचेरी, गोवा या फिर मेघालय, कौन सी स्टेट या कौन सी यूनियन टेरिटरी में शिरुई लिली फेस्टिवल को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं? कोशिश करो। इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है वो है असल में मणिपुर स्टेट। तो शिरुई लिली फेस्टिवल जो है ये मणिपुर स्टेट का एक फेस्टिवल है, जिसे 2022 में इसको मई मंथ में सेलिब्रेट किया गया था। इसी मंथ के आसपास इसको हमेशा हर साल सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं। जैसे आपको पता है रिसेंटली इलेक्शन हुए, गुजरात के भी इलेक्शन हुए और उसके अलावा हिमाचल प्रदेश में भी इलेक्शन हुए। गुजरात में बीजेपी ने कमबैक किया और हिमाचल प्रदेश में जो गवर्नमेंट थी वो कांग्रेस के पास चली गई, ठीक है। अब जब गुजरात में इलेक्शन हुए ना तो इलेक्शन कमीशन ने एक पोलिंग बूथ लगाया सोमनाथ गिर जंगलों में, सिर्फ एक वोटर के लिए, ठीक है, एक वोटर के लिए। आपसे पूछा रहा है उस एक वोटर का नाम क्या था। A polling booth located in the remote, मतलब जहां ज्यादा लोग आ ना सके, remote forest area of Gir Somnath district in Gujarat. Hundred percent voting हुई क्योंकि एक ही इंसान ने वोट करने आना था, वो आ गए, ठीक है, लोन वोटर थे वहां, ठीक है। क्या इनका नाम था? भारतदास बापू, महंत हरिदास जी उदासीन, जगवीर नाम त्रिपाठी या फिर गिरीश कुमार शर्मा। कौन वो इंसान है जिनके लिए और हर बार लगाया जाता है जब भी इलेक्शन हो, सिर्फ इस एक वोटर के लिए यहाँ पर जो इलेक्शन कमीशन है वो यहाँ पर एक पोलिंग बूथ लगाता है। क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर, इनका नाम है महंत हरिदास जी उदासीन, ठीक है। तो आप देख सकते हो इनकी एक पिक्चर है, इलेक्शन कमीशन ने सेट किया polling booth for single voter in Gujarat. ये बड़ी यूनिक सी चीज थी। आगे चलते हैं। हॉर्नबिल फेस्टिवल 2022 दिसंबर जैसे शुरू होता है तभी ये फेस्टिवल शुरू होता है, पहले 10 दिन चलता है, अब तो खत्म हो चुका है। इस बार इन्होंने वाइस प्रेसिडेंट जो है जगदीप धनखड़ जी उनको इन्वाइट किया था चीफ गेस्ट। पूछा जा रहा है इस साल हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है उसका कौन सा एडिशन सेलिब्रेट किया गया। तो नागालैंड का सबसे इंपॉर्टेंट फेस्टिवल होता है हॉर्नबिल फेस्टिवल, आप देख सकते हो कौन सा एडिशन हॉर्नबिल फेस्टिवल 2022 का होस्ट किया गया, नागा हेरिटेज विलेज जिसका नाम था किसामा गांव। क्या इस बार twenty festival twenty first edition था, twenty sorry twentieth edition, twenty first edition, twenty second edition, twenty third edition, कौन सा एडिशन सेलिब्रेट किया गया हॉर्नबिल फेस्टिवल का? कोशिश करो, बहुत ही कलरफुल फेस्टिवल होता है हॉर्नबिल फेस्टिवल। हॉर्नबिल नाम से एक पंछी भी होता है, वो भी नॉर्थ ईस्ट में ज्यादातर पाया जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, मैं आपको इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर दिखा देता हूँ। बिल्कुल सही आंसर है ट्वेंटी थर्ड एडिशन, तेईसवां एडिशन, ठीक है, ऑफ द हॉर्नबिल फेस्टिवल. तो twenty third hornbill festival 2022 Naga heritage village Kisama में शुरू हुआ। फर्स्ट से लेकर टेंथ ऑफ दिसंबर के बीच में फेस्टिवल वहां चला, ठीक है। ठीक है, पूछा जा रहा है हमारी कंट्री का वो कौन सा पार्ट है जहां पर Gulf of Mannar marine national park situated है। वैसे जो आपने नॉर्मल नेशनल पार्क देखे वो सारे लैंड के ऊपर बेस्ड है, ये एक marine ocean based national park है। Gulf of Mannar marine national park क्या नागालैंड में है, तमिलनाडु में, पुडुचेरी में या फिर अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में? कहाँ पर है Gulf of Mannar marine national park? कोशिश करो, नागालैंड, तमिलनाडु, पुडुचेरी या अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स।
इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है Gulf of Mannar marine national park है in the state of Tamil Nadu. आपको मैप पे दिखाता हूँ, अच्छे से समझोगे। जैसे ये जो रीजन है तमिलनाडु श्रीलंका के बीच का, इसको जूम इन किया जाए तो ये है Gulf of Mannar marine national park. यहाँ फिशिंग वगैरह बड़े बड़े शिप्स का आना अलाउड नहीं है। जैसे एक नॉर्मल नेशनल पार्क प्रोटेक्टेड होता है, ऐसे ये भी एक मरीन प्रोटेक्टेड एरिया, ठीक है। काफ़ी सारी मरीन स्पीशीज यहाँ पर रहती हैं, ठीक है। तो इसका टोटल एरिया 560 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है। 1986 में इसको नोटिफाई कर दिया गया था। आगे चलते हैं। मुदियतु एक ट्रेडिशनल फोक डांस ड्रामा, इसमें इस तरह से जो आ, जो परफॉर्मर्स है इस तरह से आ, पूरा ड्रेसअप होते हैं। मुदियतु जो ट्रेडिशनल फोक डांस ड्रामा है इंडिया की कौन सी स्टेट से जुड़ा हुआ है? क्या तमिलनाडु में इस फोक डांस ड्रामा को परफॉर्म किया जाता है, केरला में, कर्नाटका में या आंध्र प्रदेश में? मुदियतु नाम से एक फोक डांस ड्रामा इंडिया की कौन सी स्टेट में ज़्यादातर परफॉर्म किया जाता है? कोशिश करो। जैसे स्टूडेंट्स कुछ टाइम पहले एक बहुत ही फेमस मतलब मूवी काफ़ी फेमस होगी जिसका नाम था कंतारा। उस मूवी में भी एक इंडिया की साउथ से एक स्टेट का कल्चर दिखाया गया जिसको लोगों ने बहुत पसंद किया, ठीक है। ये जो मुदियतु है ना, जो एक फोक डांस ड्रामा ये असल में जुड़ा हुआ है with the state of Kerala. Kerala से जुड़ा हुआ एक आप कह लो काफ़ी पुराना काफ़ी बड़ा इवेंट है। तो Mudiyettu is a traditional ritual theatre and folk dance drama from Kerala, ठीक है। तो असल में यहाँ पर जैसे गॉड्स और जो डेविल्स है उनके बीच की जो लड़ाई है उसको शोकेस किया जाता है बेसिकली, ठीक है। वो कौन सी स्टेट है जो हमारी कंट्री में पहली स्टेट बनी जिसने अपना खुद का क्लाइमेट चेंज मिशन लॉन्च किया? देखो जैसा आपको पता है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम आ रही है प्लैनेट अर्थ में, तो सारी कंट्रीज अपने लेवल पे क्लाइमेट चेंज को लेकर कुछ ना कुछ स्टेप्स ले रही हैं, पर ये स्टेट कह रही है कि हम इंडिया के इनिशिएटिव्स के साथ तो हैं, पर अब हम अपने लेवल पे भी अपने इनिशिएटिव्स शुरू करेंगे। क्या कर्नाटका के द्वारा अनाउंस किया गया, केरला के द्वारा, तमिलनाडु के द्वारा या आंध्र प्रदेश के द्वारा? तो वो कौन सी स्टेट है जो पहली ऐसी स्टेट है जिसने अपना खुद का क्लाइमेट चेंज मिशन लॉन्च किया? क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल जो सही आंसर है वो है असल में स्टेट ऑफ तमिलनाडु। मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो आप देख सकते हो तमिलनाडु के जो सीएम एम के स्टालिन जी, तो Tamil Nadu chief minister M K Stalin launch किया तमिलनाडु क्लाइमेट चेंज मिशन, ठीक है। और इन्होंने मतलब स्टेट के लेवल पे जो कुछ किया जा सकता है क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए वो सब यहाँ पर किया जाए, ठीक है। किसने oath Lee as the new chief minister of Himachal Pradesh? जैसा आपको मैंने बताया कि रीसेंट इलेक्शंस के बाद जो भारतीय जनता पार्टी पावर में थी, ठीक है, वो अब ऑपोजिशन में आ चुकी है और कांग्रेस जो ऑपोजिशन में थी वो यहाँ पर पावर में आ चुकी है। तो कांग्रेस की तरफ से कौन बने हैं हिमाचल प्रदेश के सीएम? क्या सोनम दीक्षित जी को अपॉइंट किया गया, विपिन कोहली जी को, राजेंद्र शर्मा जी को या सुखविंदर सिंह सुक्खू जी को? इनमें से कौन बने हैं new chief minister of the state of Himachal Pradesh? I hope students ये तो बिल्कुल आपने सुना होगा इस न्यूज़ के बारे में। क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है सुखविंदर सिंह सुक्खू। तो ये है new chief minister Himachal Pradesh state के। थोड़ा इनके बारे में हम यहाँ पर जान लेते हैं। Sukhvinder Singh Sukhu has been unanimously, unanimously मतलब बिना किसी अपोज के, ठीक है।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो इनका नाम है सुखविंदर सिंह सुक्खू। ये बने हैं न्यू चीफ मिनिस्टर हिमाचल प्रदेश के और इन्होंने इलेवेंथ ऑफ दिसंबर को जो ओथ टेकिंग सेरेमनी उसमें पार्टिसिपेट किया। जयराम ठाकुर इनसे पुराने सीएम थे फ्रॉम भारतीय जनता पार्टी, ठीक है। बाकी हाँ, जो आपको पता है कि जैसे जो प्रॉपर सेरेमनी होती है, ठीक है, सीएम को शपथ दिलवाने की, वो गवर्नर के द्वारा की जाती है। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर का नाम है राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। तो असल में इनके द्वारा शपथ दिलवाई गई थी सुखविंदर सिंह सुक्खू को, ठीक है। आगे चलते तो ये आप देख सकते हो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के ऑफिशियल वेबसाइट से जो डाटा है, हिमाचल प्रदेश में टोटल 68 सीट्स के लिए इलेक्शन थे, उसमें से 25 बीजेपी ने जीती, तीन इंडिपेंडेंट्स के द्वारा जीती गई और 40 जीती यहाँ कांग्रेस ने। ये है कांग्रेस का शेयर, ठीक है, नहीं सॉरी, हाँ ये है कांग्रेस का शेयर, ये ये कांग्रेस है, ये बीजेपी है और ये बाकी सब, ठीक है, ठीक है। इंडिया में स्टूडेंट्स बहुत, ये तो क्वेश्चन हमने एक दो बार पहले भी किया है। इंडिया की जो लॉन्गेस्ट लेक है, सबसे लॉन्गेस्ट लेक, ऑलमोस्ट 100 किलोमीटर लंबी लेक है, इसको वेम्बनाड लेक बुलाते हैं। इंडिया की कौन सी स्टेट में है वेम्बनाड लेक? तेलंगाना, गुजरात, केरला या Tamil Nadu? Where in India is the Vembanad lake located या सिचुएटेड? और ये ना एक फ्रेश वाटर, मतलब मीठे पानी की लेक नहीं, सॉल्ट वाटर लेक है। कौन सी स्टेट में आपको देखने को मिलेगी इंडिया में वेम्बनाड लेक? कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है वो है असल में in the state of Kerala. तो केरला में है वेम्बनाड लेक। तो आप देख सकते हैं Vembanad lake longest lake in India, ठीक है, और केरला स्टेट की लार्जेस्ट लेक है, ठीक है। और इसका जो टोटल एरिया है वो अगर आप देखो तो मतलब जैसे बहुत सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है इसको, इसका जो एरिया है लेंथ ऑलमोस्ट हंड्रेड किलोमीटर्स की, ठीक है, ठीक है। और बिल्कुल मतलब इस लेक के बिल्कुल बगल में ओशन है, तो ओशन का ही जो पानी है वही लेक के अंदर आ जाता है, ठीक है। आगे चलते मुन्नार हिल स्टेशन बहुत फेमस हिल स्टेशन हमारी कंट्री में। ये हिल स्टेशन इंडिया की कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? अब यहाँ पर आपको इतनी ऊंची मतलब माउंटेन्स नहीं देखेंगे जो हिमालयज में, पर फिर भी यहाँ पर ठीक हाइट के माउंटेन्स है। एक प्रॉपर हिल स्टेशन है। क्या ये केरला स्टेट में, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश है, राजस्थान? तो in which state of India is the Munnar hill station located? कोशिश करो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। कहाँ पर है मुन्नार हिल स्टेशन? क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है वो है असल में in the state of Kerala. Kerala में आपको ये मुन्नार हिल स्टेशन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो Munnar is situated at the three mountain streams, ठीक है। बताया जा रहा है कि वैसे अगर आपको जिससे दिखाऊं ना इस तरह से जो इंडिया में हम कोस्ट से बनाएंगे तो यहाँ कहीं है मुन्नार हिल स्टेशन, यहाँ भी थोड़ा सा इससे नीचे, ठीक है, ठीक है। पहली G twenty finance and central bank deputies की मीटिंग जो थी इंडिया में रखी गई तेरह से पंद्रह दिसंबर के बीच में। तो क्योंकि फर्स्ट दिसंबर से जी ट्वेंटी की चेयरमैनशिप इंडिया के पास आ चुकी है, तो बहुत सारी मीटिंग्स होंगी पूरा साल जी ट्वेंटी की। ये जो मीटिंग थी काफी इंपॉर्टेंट मीटिंग थी, इसको किस शहर के में होस्ट किया गया? बेंगलुरु, न्यू दिल्ली, गुवाहाटी या अहमदाबाद? तो finance and central bank deputies की मीटिंग थी थर्टीन से फिफ्टीन दिसंबर के बीच में। इसको स्टूडेंट्स होस्ट किया गया था हमारी कंट्री की, जिसको इलेक्ट्रॉनिक सिटी भी बोलते हैं, बेंगलुरु में, ठीक है। तो बेंगलुरु में इसको असल में होस्ट किया गया था।
तो अगर आप देखो बेंगलुरु ने होस्ट किया first G twenty finance and central bank deputies meeting. और अब मतलब ऐसा है कि ऑलमोस्ट पूरे इंडिया में जगह जगह जी ट्वेंटी की मीटिंग होगी, कोई एक या दो शहर में नहीं, पूरी कंट्री में कोशिश की जाएगी सारी स्टेट्स और यूटीज में जी ट्वेंटी मीटिंग्स रखी जाए, ताकि बहुत सारे जो बाकी गवर्नमेंट्स है जी ट्वेंटी गवर्नमेंट्स उनको इंडिया के काफ़ी सारे स्टेट्स यूटीज के बारे में और जानने को मिले। ठीक है, आगे चलते पूछा जा रहा है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है आ, असल में ये ना सरकार का भी बैंकर होता है, मतलब गवर्नमेंट को जब पैसे वगैरह की जरूरत पड़ती है तो गवर्नमेंट आरबीआई से मांगता है, आरबीआई हेल्प करता है। जो स्टेट्स होती हैं स्टेट्स के लिए भी आरबीआई ही बैंकर की तरह काम करता है, स्टेट्स को भी काफ़ी पैसे की मैनेजमेंट आरबीआई कर देता है। बस एक ऐसी स्टेट है जो आरबीआई मतलब आरबीआई उस स्टेट के लिए बैंकर की तरह काम नहीं करता। वो स्टेट क्या करती है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट से हेल्प लेती है। वो कौन सी स्टेट है? क्या नागालैंड स्टेट के लिए आरबीआई एक बैंकर की तरह काम नहीं करता? केरला स्टेट के लिए आरबीआई एक बैंकर की तरह काम नहीं करता? क्या बैंकर मतलब जिससे आप ये मतलब पैसे का सारा डिटेल वगैरह मांग सकते हो, उसके साथ मैनेज कर सकते हो, पैसा ले सकते हो, लोन ले सकते हो। क्या सिक्किम के लिए आरबीआई एक बैंकर की तरह काम नहीं करता या फिर गोवा? अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा इकोनॉमिक्स से जुड़ा हुआ क्वेश्चन, कोशिश करो। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एक बैंकर की तरह काम करता है सारी इंडियन स्टेट्स के लिए, स्टेट गवर्नमेंट्स के लिए, सिवाय एक। वो एक स्टेट कौन सी है? ठीक है स्टूडेंट्स, आई होप आपने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लिया होगा। इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है वो है सिक्किम स्टेट। तो अगर आप ये आरबीआई के ऑफिशियल वेबसाइट का डाटा है, Reserve Bank of India act as a banker and debt manager to state governments, ठीक है, एक्सेप्ट सिक्किम। सिर्फ सिक्किम एक ऐसी स्टेट है जिसके लिए आरबीआई एक बैंकर की तरह काम नहीं करता, बाकी सारी सेंट्रल गवर्नमेंट, बाकी सारी स्टेट गवर्नमेंट्स के लिए आरबीआई ही एक ऑफिशियल बैंकर की तरह काम करता है। इनमें से वो कौन सी स्टेट है जो अपने माउंटेन रेलवेज के लिए नहीं जानी जाती? जैसे हिमाचल प्रदेश में आपने कालका शिमला रेलवेज के बारे में सुना होगा, बहुत फेमस है और वो बिल्कुल उसके लिए जाना जाता है। क्या ऐसा ही असम में कोई रेलवेज है, तमिलनाडु में है, वेस्ट बंगाल में है, कहाँ नहीं, आपको ये बताना है। नॉट नोन मतलब जहां एक माउंटेन रेलवे एग्जिस्ट नहीं करता। हिमाचल प्रदेश में तो बिल्कुल करता है, वो इसका आंसर नहीं हो सकता। असम, तमिलनाडु या वेस्ट बंगाल, कोशिश करो। क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है असम। असम में असल में आपको एक माउंटेन रेलवे देखने को नहीं मिलेगा। जो हिमाचल प्रदेश है वहाँ कालका शिमला है, तमिलनाडु में आपको देखने को मिलेगा नीलगिरी माउंटेन रेलवेज और वेस्ट बंगाल में है दार्जिलिंग माउंटेन रेलवे, ठीक है। आपको असम में कोई माउंटेन रेलवे देखने को नहीं मिलेगा। सेंसस 2011, जनगणना 2011, उसके बाद तो हमारी कंट्री में एक सेंसस हुआ ही नहीं, जनगणना हुई नहीं। इसके हिसाब से इंडिया की वो स्टेट जहां पर पॉपुलेशन सबसे ज्यादा डेंसली सिचुएटेड, मतलब देखो वैसे तो इंडिया में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है यूपी में, पर यूपी ओवरऑल साइज में भी तो बहुत बड़ा है, तो डेंसली पॉपुलेटेड मतलब कम जगह में बहुत सारे लोग हैं। जैसे ज़्यादा डेंसली पॉपुलेशन दिल्ली में है या लखनऊ में? तो कुछ लोग कह सकते हैं कि लखनऊ तो यूपी कैपिटल है, यूपी तो सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड है, तो शायद लखनऊ ज़्यादा डेंसली पॉपुलेटेड है, पर नहीं, लखनऊ नहीं, इंडिया में सबसे डेंसली पॉपुलेटेड शहर या सबसे डेंसली पॉपुलेटेड यूनियन टेरिटरी है दिल्ली। इतनी छोटे से एरिया में दो करोड़ से ज़्यादा लोग रहते हैं, इसलिए दिल्ली की पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ही ज़्यादा है। ऐसे ही बिहार, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल और गोवा में से सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी इंडिया की कौन सी स्टेट में? ओवरऑल पॉपुलेशन तो यूपी में, पर यूपी की पॉपुलेशन डेंसिटी थोड़ी कम है, ठीक है, थोड़ी कंट्रोलेबल है। 2011 सेंसस के हिसाब से बिहार स्टेट की पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे ज़्यादा है। एरिया कम है यूपी के मुकाबले, काफ़ी कम है, और पॉपुलेशन ऑलमोस्ट 10-11 करोड़ की यहाँ पर, ठीक है। तो दिल्ली में देख सकते हैं आप पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है। फिर चंडीगढ़, मतलब चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी भी काफ़ी डेंसिटी पॉपुलेटेड है, पुडुचेरी, दमन एंड दीव, लक्षद्वीप, फिर Bihar state, West Bengal state, Kerala, Uttar Pradesh, Dadra Nagar Haveli, ये वो स्टेट्स और यूटीज हैं हमारी कंट्री की जहाँ पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे ज़्यादा है, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, हमारी कंट्री में एक बहुत ही फेमस आइलैंड है, इसका नाम है माजुली आइलैंड। ये आइलैंड ना नदी से बनता है, वैसे ज़्यादातर आइलैंड्स के आसपास ओशन होता है, ठीक है, यहाँ नदी है, रिवर से ये आइलैंड बना है। कहाँ पर है ये माजुली आइलैंड? लद्दाख, असम, उड़ीसा या फिर आंध्र प्रदेश। इंडिया की वो कौन सी स्टेट या फिर हम वैसे यूटी तो है नहीं, यहाँ नहीं है लद्दाख, चलो इंडिया की वो कौन सी स्टेट या यूटी है जहाँ पर आपको माजुली आइलैंड देखने को मिलेगा? 2016 में इस आइलैंड को, क्योंकि यहाँ इतने लोग रहते हैं, इस आइलैंड को एक प्रॉपर डिस्ट्रिक्ट भी डिक्लेयर कर दिया गया था, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है असम। मैं आपको मैप भी दिखाता हूँ। असम के बीच में से आप देख सकते हो ब्रह्मपुत्रा नदी, और ब्रह्मपुत्रा के बिल्कुल बीचों बीच यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा स्टूडेंट्स माजुली आइलैंड। तो माजुली एक रिवर आइलैंड है, ब्रह्मपुत्रा नदी के बीच में है। 2016 में इसको फर्स्ट आइलैंड डिस्ट्रिक्ट इंडिया के डिक्लेयर कर दिया गया था, ठीक है। ठीक है, गोवा लिबरेशन डे हर साल सेलिब्रेट किया जाता है किस डेट को? असल में 1947 में जब ब्रिटिशर्स इंडिया को छोड़ के जा रहे थे, गोवा ब्रिटिश कॉलोनी नहीं था, यहाँ थे पोर्तुगीज, और उन्होंने मना कर दिया कि हम क्यों जाएं इंडिया को छोड़ के। उस टाइम पे इंडिया इतना मतलब अपने आप को डाइवर्ट भी नहीं कर पाया कि अलग से गोवा के लिए कुछ किया जाए। फिर कुछ सालों बाद 1961 में फाइनली गोवा को इंडिया का पार्ट बनाया गया अंडर ऑपरेशन विजय। ये जो गोवा इंडिया का पार्ट बना, ये बना था नाइनटीन्थ ऑफ दिसंबर को, ठीक है। उस ऑपरेशन का नाम क्या था? ऑपरेशन विजय नाम था, और 1961 में गोवा इंडिया का पार्ट बन गया था। फिर गोवा को एक स्टेट का बनाया गया, स्टेट बना गोवा 1987, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है 48 जीएसटी काउंसिल की मीटिंग रिसेंटली रखी गई थी। कुछ कुछ टाइम के बाद जीएसटी काउंसिल मिलकर डिस्कशन करता है कि क्या कुछ चीज़ों पे टैक्स स्लैब्स कम करने, ज़्यादा करने, ये सब, ठीक है। 48 जीएसटी काउंसिल मीटिंग क्या बेंगलुरु शहर में रखी गई, न्यू दिल्ली में, गुवाहाटी में या अहमदाबाद में? किस शहर में इस मीटिंग को होस्ट किया गया? जीएसटी काउंसिल के जो चेयरमैन है वो हमारी कंट्री के फाइनेंस मिनिस्टर जो भी निर्मला सीतारमन जी, ठीक है। तो 48 जीएसटी काउंसिल हमारी कंट्री की नेशनल कैपिटल न्यू दिल्ली में स्टूडेंट्स रिसेंटली रखी गई, ठीक है। इसके साथ स्टूडेंट्स आज की क्लास में जितने क्वेश्चन, जितने टॉपिक्स मुझे कवर करने थे मैंने कवर कर लिए। अब जैसे मैंने आपको क्लास की शुरुआत में बताया था कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को जो एक प्रॉब्लम होती है कि current affairs के लिए कोई एक सिंगल सोर्स नहीं मिल पाता, बहुत मटेरियल एकदम से मतलब जैसे बिखरा हुआ मटेरियल है, समझ नहीं आता क्या चीज़ कहाँ से पढ़े, तो उसमें स्टूडेंट्स मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूँ वो मैं आपको यहाँ पर ज़रूर बता देता हूँ। ठीक है स्टूडेंट्स, तो या तो आप क्या कर सकते हो, या तो आप आ, इस क्लास के डिस्क्रिप्शन में जा सकते हो, या फिर सिंपली आप गूगल पे जाकर सर्च कर सकते हो Abhipedia dot Abhimanyu dot com. यहाँ पर जाके स्टूडेंट्स आप कर सकते हो चूज एग्जाम पे क्लिक। ठीक है, जिस भी एग्जाम की आप तैयारी करो, जिस भी स्पेसिफिक एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर करो, उसका आप चूज करो। हम चलो ऐसा करते हैं कि यहाँ पर बैंकिंग में SBI PO का एग्जाम ही चलो ले लें। ठीक है, तो जैसे हम स्टूडेंट्स SBI PO के एग्जाम पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आज आपको क्लिक करना है वीडियो कोर्सेज पे, क्योंकि जो भी मैं आपके लिए current affairs की क्लासेस बना रहा हूँ वीकली बेसिस पे, current, miscellaneous, economics, video classes, उनके नोट्स, उनकी पीडीएफ, उनके ऊपर बेस्ड एमसीक्यू, सारा कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर मैं आपके लिए वीकली बेसिस पे रेडी कर रहा हूँ। जब आप एक बार स्टूडेंट्स वीडियो कोर्सेज पे क्लिक करोगे तो SBI PO के अंदर जो भी वीडियो कोर्सेज आपके लिए बनाए जा रहे हैं सारे आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। इसमें से आपने जाना है करंट gk के वीडियो कोर्स के ऊपर। जब स्टूडेंट्स आप इस करंट gk के वीडियो कोर्स में जाओगे तो जो क्लासेस मैंने आपके लिए बनाई हैं वीकली बेसिस पे सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ठीक है, इसको स्टूडेंट्स आप जाके देख सकते हो, सारा मटेरियल वीकली बेसिस पे यहाँ पर अवेलेबल है, आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और जो स्टूडेंट्स कोर्स का प्राइस है वो भी आप जरूर चेकआउट कर सकते हो। इस प्राइस में स्टूडेंट्स आप इस कोर्स को परचेज करोगे तो आपको एग्जाम तक, ठीक है, और कुछ सोर्स की और कुछ आ, किसी चीज़ की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपका यहाँ पर सारा कुछ कवर हो जाएगा। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, तो आई होप जो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को एक प्रॉब्लम रहती है, एक डाउट रहता है कि कैसे current affairs की तैयारी करें, एक कोई सोर्स जहाँ से सारा कुछ कवर हो जाए, आई होप वहाँ पर मैं आपकी हेल्प कर पाया। मिलेंगे स्टूडेंट्स हम अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक thank you and have a very successful day. Thank you students, thank you.